कि अब दोस्तों एक नए वी-लोग में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है वैसे वी-लोग ही बोल सकते हैं क्योंकि अभी तो लॉक्डाउन है फिर हमारे जो आफिस है जो इस्टूडियो है शॉप है सब कुछ बंध है तो फिर आज की जो वीडियो थी वो थी हमारे आई लगबग 15-20,000 के एर कूलर आते हैं मार्केट में और लोग पर्चेज भी कर रहे हैं तभी कंपनी निकालती होगी तो क्यों ना एसी पर वीडियो बनाए और लोगों को ज्यादा से ज्यादा बताया जाए कि एसी भी इलेक्ट्रिसिटी कम ही कंज्यूम करती है वैसे कूलर कम करता है पर एसी का जो मजा है वो अलगी है अब बिल्कुल फ्रेश रहते हैं अंदर की तरफ और कुछ भी चिप चिपाड नहीं होती बागी कूलर तो कूलर है और एसी एसी ही रहने वाला है बात करते है आईशोर बहुत ही अच्छी आनी चालो हो चुकी है इलेक्ट्रिसिटी का बिल बहुत कम आता है बात करें अगर आईशोर रेटिन की अगर 2.9 आईशोर रेटिन है किसी एसी का जैसे उपर लेबलिंग होती है उसके उपर लिखा होता है यहां पर 2.7, 2.9, 3.1 कितनी आईशोर रेट 15 यूनिट यानी कि आप मान सकते हैं 5 रूपे पर यूनिट यानी कि 75 रूपे होते हैं लगभग 75 या फिर 70 पिछेतर रूपे पर डे का खर्चा है और अगर मन्थली देखें तो फिर 2,000 का खर्चा बैठता है मन्थली 2,000 का खर्चा है वैसे इलेक्ट्रिसिटी का बिल आत या फिर जो भी तो 4.1 भी और 4.0 भी है 3.0 अगर आप 4 या 5 आइशारेटी वाला एसी आप लेते हैं तो इलेक्रिसिटी का बिल बिल्कूल ही कम आएगा आप मान सकते हैं पर मंद का जो खर्चा है वह आपके लगए 1200 रुपे होगा यसे मेरे खुद के पास वोल्टास का एसी है उसमें आइशारेटी मैंने कभी देखा नहीं है पर मैं यूज करता हूं पर डे साथ एक घंटे पर डे यूज करता हूं वह भी दिन में दुकान पर लगा हुआ है और जो मीटर है इलेक्रिसिटी वालों भी कॉमर्शल है अगर देखते हैं उसके हिसाब से तो फिर जो पर डे खर्चा आ रहा है मेरे साब से लगव पांच यूणीट पर डे कंजिउम कर रहा है अगर पांच यूणीट पर डे देखते हैं तो बहुत ही कम खर्चा है क्योंकि कॉमर्शल में ज्यादा है रेट आज की वीडियो डोमेस्टिक पर है आप अगर घर पे यूज करते हैं उसी के ऊपर है कॉमर्शल के कभी और बनाएंगे उसमें खर्चात होता है ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि यूणीट का खर्चा भी ज्यादा होता है अगर डोमेस्टिक की बात करें अगर पांच यूणीट कंजिउम कर रहा है मैंने लग बग 32,000 में इसलिया था तो क्योंकि आपका जो 10,15 अधरा का रूम है 10 फिट चोड़ा या 10 फिट लंबा 15 फिट चोड़ा या फिर 15 फिट लंबा या फिर 15 फिट बढ़ा तीनो सो फित तक तो 1,5 1.5 तन गा एसी एकदम सफीसेंट है और आज की वीडियो में 1.5 तन की ही बात करें जिसकी जो कुलिंग जो capacity है वो 1200 watt है उसी की बात कर रहे है आज की एसी में आज की वीडियो में और अगर डेटन का इसी है 15-25 का रूम है तो एक दिम सफिसेंट है अच्छे से कूलिंग करेगा अच्छी कूलिंग होगी और electricity अगर आपको बचानी है आज कर हर ब्रेंड के ऊपर एक लेबल आता है 24 celsius वाला यानि 24 celsius लिखा होता है वो इसलिए लिखा होता है company यह बोलती है अगर आपको electricity सेव करनी है आपको non-stop continue आपको 24 पर ही चलानी पड़ेगी बहुत सार ऐसा लोग होता है कि एसी चालू करते ही अठारा पर कर देते हैं आपका जो एरिया जो cool करना है वो एसी को ही करना है थोड़ा time भले लेगा अगर आप 18 पर करेंगे तो फिर वो आधे मिंड में करेंगा अगर आप 24 पर चलाएंगे तो फिर आप एक मिंड में कूल करेंगा पर एक मिंड में टैंपरेचर सेट हो जाएगा लगबग दस चल रहा है स्टेबल चल रहा है इसका मतलब आप यह मानिए कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी एक दम सही आएगा और आज की वीडियो में जितनी बात कर रहा हूं वह सब इन्वेटर एसी का बोल रहा हूं जिसमें डूवल रोटरी कंप्रेसर होता है जो नॉन स्टॉप कंटी इन्वेटर के बारे में या फिर ट्रिपल रोटरी जो भी आज के बहुत सारे इन्वेटर जो मोडल आ रहे हैं उनके बारे में बात कर रहा हूं और आईशर रेटीन तो आप कंपल्सरी देखिएगा कि आईशर रेटीन बहुत ज्यादा वैल्यू रखता है एक एसी के आपको एक आईडिया लग जाएगा कि वास्तर में इलेक्टरिसीटी कितने टन का एसी है कितना कूलिंग जो कैपेसिटी एरिया है और कितनी आईशर रेटीन है कितना बिल कंजियों करता है उसमें जो इसमें जो चार रुपे लिखा हुआ है यूनिट का खर्चा अब मेरे आपको बिल्कुल सही आएडिया आ जाएगा एसी खरीदना बिल्कुल सही चॉइस है और जो लोग बोल रहे हैं कि एसी यूज करने से कौरोना होता है वह भी फालतू बक्वास कर रहे हैं मैं लग पिछले साल भी यूज किया था इस बार भी किया है पर एक बार भी मुझे कौरोना नहीं हुआ है उल्टा एसी वाल रूम में आप अच्छे से सेफ बैठ सकते हैं बैक्ट्रिया का बढ़ने का खरता जो खत्रा है वो बढ़ कम हो जाता है फ्रेश एक दम महौल रहता है एर भी आपको बिल्कुल फ्रेश अंदर फील होता है आपकी बॉड़ी बिल् चुच रहे हैं कि एसी पर्चेज करना चाहिए या फिर कूलर तो मैं आप सभी को बता दू कि एसी ही पर्चेज करना चाहिए मेरे साब से तीस हजार रुपए आप खर्च करेंगे तो आपको वहां पर लगबग दस से पंदरा साल की छुट्टी हो जाएगी अगर आप एक कुलर पर्चेज करते हैं लगबग 15 से 15 एक हजार तो आप यह मानने कि 15 वाला कूलर लगबग मेरे असाब से चलेगा आप यह मान सकते हैं कि 15 000 का कूलर है तो इसकी जो लाइफ होगी वह तीन साल तो मुस्किल से निकालेगा क्यों कि तीन साल बात वहाद हो जाएगा सढ़ जाएगा प्लास्टिक है या फिर लोहे का है कुछ भी हो वो सड़ेगा और खराब हो जाएगा तो आपके एक बार और खर्चा बढ़ जाएगा एसी सड़ने वाला नहीं है पर आपको कॉपर वाला एसी ही परचेज करना है तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही व झाला तो आपके बाएगा ऑ मिलते हैं एक बाएगा नहीं हैma ड़ी हैं करना है नही güç जाएगान है एक को उसके तो की हैं जाला थे हैं आपके तो